आप कहाँ पीछे रह रहे हैं?
राजधानी पटना में पुलिस के सामने ही पांच यादवों को गोली मार दी गई, दो की मौत हो गई और तीन अभी भी जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि Bihar के राजधानी पटना में पार्किंग को लेकर विवाद शुरू हुआ, भयानक झगड़े का रूप ले लिया, जिसके बाद पांच लोगों को गोली मार दी गई। इस घटना में अब तक दो लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि तीन की हालत अभी भी गंभीर बताई जा रही है। लेकिन मामला क्या है ये हम आपको पूरे विस्तार से बताते हैं। इस घटना में मारे गए लोगों के परिजन ने बताया कि fathua के जुलेठी में उमेश राय नाम का एक दबंग व्यक्ति रहता है, जिसका काम है लोगों का जमीन हड़प कर गलत तरीके से पैसा कमाना। उसके कई राजनीतिक दलों से अच्छे संबंध हैं। उसी ने पार्किंग से गाड़ी निकालने को लेकर झड़प हो गई। मृतक के परिजन का जहां पार्किंग स्थल है वहीं पर उमेश राय अपने ट्रैक्टर से गिट्टी गिरा रहा था, जिसके कारण पार्किंग स्थल का रास्ता ब्लॉक हो गया और गाड़ी निकालने को लेकर विवाद शुरू हो गया। इसके बाद आरोप है कि दबंग उमेश राय ने लोगों ने ताबड़तोड़ गोलियां बरसा दी, जिसमें पांच लोगों को गोली लगी। गौतम नाम का युवक की घटनास्थल पर मौत हो गई, जबकि चार लोग बुरी तरह से घायल हो गए थे। घायल रोशन कुमार, नागेंद्र राय, चनारिका राय और, और मोनारिका राय को पहले एनएमसीएच लाया गया, जिसके बाद उन्हें बेहतर इलाज के लिए पीएमसीएच रेफर कर दिया गया। पीएमसीएच में रोशन की मौत हो गई, जबकि दो की हालत चिंताजनक बताई जा रही है। भीषण गोलीबारी के बाद पूरे गांव में लोग एक जगह इकट्ठा होकर आरोपी उमेश राय और राम प्रवेश राय, बच्चा राय, रितेश राय, रंजीत राय के घर पर धावा बोल दिया। भीड़ ने उनके घर कम्युनिटी हॉल को आग के हवाले कर दिया गया। इस बीच कई गाड़ियां भी लग गई। सवाल है कि प्रशासन के सामने, चूंकि सवाल उठ रहा है कि प्रशासन की गाड़ी खड़ी थी एक सौ बारह, उसी के सामने लोगों को गोली मार दी गई। लेकिन रिपोर्ट्स के मुताबिक जिस समय Bihar के DGP Rajwinder Singh Bhatti crime meeting कर रहे थे और पुलिस महकमों को पूरी तरह से मुस्तैद करने का पाठ पढ़ा रहे थे, उसी समय राजधानी में दबंगों का ताबड़तोड़ फायरिंग की जा रही थी। मृतक के परिजनों का आरोप है कि गोलीबारी की घटना नजदीकी नदी थाना क्षेत्र और पुलिस की डायल एक सौ बारह पीसीआर गाड़ी के सामने हुई। लोगों के मुताबिक गोलीबारी देखकर पुलिस मौके से भाग गई। मृतक के परिजन ने कहा कि अगर पुलिस चाहती तो घटना रुक सकती थी, लेकिन पुलिस ने आरोपी के परिजन को सह दिया, जिसके कारण आरोपी उमेश राय और jethuli की मुखिया बच्चा राय का साहस बढ़ गया और लोग ताबड़तोड़ गोलियां बरसाते रहे। तो पूरा मामला पुलिस के सामने बताया जा रहा है। हालांकि ये तमाम बातों का जिक्र जो है वो मृतक के परिजन कर रहे हैं कि पुलिस की गाड़ी खड़ी थी एक सौ बारह और उस बीच जो दबंग थे वो ताबड़तोड़ फायरिंग कर रहे थे, जिसमें पांच लोगों को गोली लगी।
दो की मौत हो गई, तीन अभी भी जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं, जिसमें दो की हालत अभी भी गंभीर बताई जा रही है। तो एक तरफ डीजीपी आरएस भट्टी कानून का पाठ पढ़ा रहे थे पुलिसों को, अपने अधिकारियों को, दूसरी तरफ दबंग राजधानी पटना में ताबड़तोड़ गोली बरसा रहे थे, वो भी पुलिस की गाड़ी खड़ी थी उनके सामने। तो इसलिए सवाल खड़ा होता है कि भाई ये कैसा सुशासन, लगातार Bihar में इस तरह की घटनाएं जो है वो बढ़ती जा रही है, तो सरकार और प्रशासन के लिए एक बड़ा सवाल खड़ा होता नजर आ रहा है।